सब्सक्राइब कीजिए Gulshad Ansari चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलें और आप कोई भी वीडियोज़ मिस ना कर पाएँ।
Hello and welcome to Gulshad Academy. मेरा नाम Gulshad Ansari है। आज की इस वीडियो में vray for sketchup वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे vray Blend Material। तो यहाँ पर हमने लास्ट वीडियो में मैंने इसमें आपको बताया था कि किस तरीके से आप इस तरह से इल्यूमिनेटिंग मटेरियल बना सकते हैं। मेश लाइट तो होता ही है, आप किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को मेश लाइट में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन आप किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को लाइटिंग वाला मटेरियल भी दे सकते हैं जो इल्यूमिनेट करेगा। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी तो लास्ट, लास्ट वीडियो ज़रूर देख लें। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि vray Blend Material कैसे यूज़ करेंगे और उससे आप क्या-क्या क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने अपना वही वाला प्रोजेक्ट ओपन कर रखा है और यहाँ पर मैंने वो दो बनाए रखे थे, उनको मैंने हाइड कर दिया था, उनको मैं यहाँ पर अनहाइड कर लेता हूँ। दोनों को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके अनहाइड। तो यहाँ पर इन पे पहले जो हमने अप्लाई किए थे मटेरियल वो ही इनके ऊपर अप्लाई हैं ऑलरेडी। तो पहले तो हम मटेरियल बनाना सीखते हैं, ब्लेंड मटेरियल। तो यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर मैं एक जेनरिक मटेरियल, कोई भी मटेरियल ले सकते हैं वैसे तो, तो मैंने जेनरिक मटेरियल पर क्लिक किया और सपोज़ करो मैंने इसको नाम दिया, यहाँ पर रीनेम कर दिया और इसको मैंने नाम दिया यहाँ पर सपोज़ करो रेड कलर, ठीक है, रेड कलर का नाम दिया और मैंने इसको सपोज़ करो फॉर एग्जांपल मैंने इसको रेड कलर कर दिया यहाँ से, ठीक है। एक और मैंने यहाँ पर मटेरियल बनाया, मटेरियल जेनरिक, और मैंने इसको नाम दिया सपोज करो यहाँ पर रीनेम और इसको मैंने नाम दिया ग्रीन कलर, ठीक है, और इसको यहाँ से मैंने ग्रीन कलर कर दिया। दो कलर हो गए, रेड और ग्रीन। अब मैं यहाँ से नया मटेरियल बनाता हूँ। मटेरियल में जाएंगे और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे इसमें ब्लेंड मटेरियल, यहाँ पर क्लिक किया मैंने ब्लेंड, तो ये ब्लेंड मटेरियल यहाँ पर आ गया। अभी यहाँ पर कुछ नहीं दिखेगा आपको, ब्लैक दिखेगा। अगर आप इसको किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर अप्लाई करते हैं यहाँ से और render टेस्ट करते हैं तो ये अभी कुछ नहीं दिखेगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे कुछ नहीं दिखेगा, ये रहो कुछ नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें करना क्या होता है, यहाँ पर आप देखेंगे बेस मटेरियल नन लिखा हुआ है बेस मटेरियल में। यहाँ पर मैंने लिया सपोज करो रेड मटेरियल, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा रेड मटेरियल के नाम से ही। यहाँ पर ये बड़ी प्रॉब्लम है कि आप सर्च नहीं कर सकते और ना ही अगर आप कीबोर्ड में प्रेस करेंगे तो वो मटेरियल आएगा, ऐसा कुछ नहीं है, आपको खुद ही देखना पड़ेगा अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग रेड मटेरियल। तो ये रेड मटेरियल यहाँ पर इसमें आ गया।
और यहाँ पर होता है ब्लेंड, इसमें यहाँ पर आप क्लिक करेंगे ऐड कोट, कोट के ऊपर मैंने क्लिक किया तो इसमें कोट वन आ गया है। इसमें हम बहुत सारे कोट ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मटेरियल पर मैंने क्लिक किया और मैंने यहाँ पर ले लिया जो मैंने बनाया था ग्रीन, ग्रीन बनाया था ना, तो ग्रीन कलर ले लिया। तो दोनों कलर ले लिए। तो अब यहाँ पर क्या दिखा रहा, ग्रीन और रेड का दोनों का मिक्सचर दिखा रहा, फिफ्टी परसेंट रेड मिक्स है और फिफ्टी परसेंट ग्रीन मिक्स है इसमें। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ब्लेंड में तो ये बिल्कुल मिडिल में है। अगर सपोज़ करो मैंने इसको यहाँ पर कर दिया ब्लैक पे, तो इसका मतलब है कि हंड्रेड परसेंट रेड वाले का रिजल्ट आएगा, यानी कि रेड वाला कौन सा है, बेस मटेरियल, जहाँ पर ब्लैक है। अब अगर ब्लैक वैल्यू है तो हंड्रेड परसेंट रेड कलर यानी कि बेस कलर दिखेगा, और अगर वाइट वैल्यू है तो हंड्रेड परसेंट कोट वन में जो मटेरियल है वो आपको देखने को मिलेगा। और अगर आपने थोड़ा सा किया तो देखिए थोड़ा सा इसमें रेड मिक्स हो गया हल्का सा ही, और बाकी इसमें ग्रीन है। तो जितना आप ऊपर जाएंगे उतना ही रेड मिक्स होता चला जाएगा इसमें, और यहाँ पर जाएंगे तो प्योर रेड आ जाएगा। इसके ऊपर अप्लाई है ऑलरेडी, और टेस्ट render करके देखेंगे तो ये यहाँ पर आपको इसी तरह का देखने को मिलेगा। अगर दो कलर मिक्स करने हैं इस तरीके से तो आप आराम से कर सकते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कलर ही लेना था तो आप जेनरिक में ले सकते थे, लेकिन आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं ब्लेंड में। यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे कोई सा भी यहाँ पर आप मैप ले सकते हैं। देखिए मटेरियल से किस किस तरह से आप मटेरियल बना सकते हैं। एक मैप के अंदर दूसरा मैप, दूसरे मैप के अंदर तीसरा मैप, ऐसे घुसे हुए होते हैं। आप अपने हिसाब से, अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से कुछ भी बनाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सपोज़ करो इसमें लिया चेकर ले लिया। तो चेकर में क्या होता है आपको पता ही है, ये वाला सिस्टम होता है, यानी कि ब्लैक एंड वाइट। तो अब आपको पता चल गया, यहाँ से मैं बैक जाता हूँ तो जहाँ पर ब्लैक है उस हिसाब से ही मैंने पहले ही बताया था, अगर ब्लैक होता है, अब इसको करते रहो आप, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने का। अब इसके ऊपर टेक्सचर लग गया, ठीक है। अगर टेक्सचर को क्लियर कर देंगे तो अब इसका फ़र्क पड़ेगा। तो आपको पता ही है अगर ब्लैक है तो इसमें आपका कोट का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, नीचे रेड कलर वाले ये दिखाएगा बेस कलर यानी क्या, और अगर वाइट है तो ग्रीन, तो वही चीज़ यहाँ पर आ जाएगी। इसमें अगर आप ले लेते हैं चेकर, तो जहाँ पर ब्लैक है तो कोट का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वहाँ पे। तो इसमें अप्लाई है ऑलरेडी, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये यहाँ पर इसी हिसाब से देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ, इसमें आप कोई भी मटेरियल ले सकते हैं, ग्रीन और रेड की जगह पर कोई भी कलर हो सकता है, कोई भी गिलास भी हो सकता है, कोई मेटल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ एक। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कोई एक इमेज है, तो इसमें यहाँ पर कोई कलर है, ये सपोज़ करो वाइट कलर है और ये ब्लैक कलर है। पूरा प्रॉपर नहीं है ब्लैक एंड वाइट, पूरा प्रॉपर ब्लैक एंड वाइट भी आप इसको फ़ोटोशॉप से भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, यहाँ पर जो मैंने चेकर लिया था ना, इस चेकर को तो मैं यहाँ से कर देता हूँ क्लियर। अब यहाँ पर मैंने क्लिक किया बिट मैप, और जहाँ पर मेरे पास वो ब्लैक एंड वाइट इमेज रखी हुई है मैं वो यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ये वो इमेज है, मैंने इसको सिलेक्ट किया और मैंने इसको ओपन कर लिया। ये वो इमेज है और मैं यहाँ से बैक जाता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पर, क्योंकि वो प्योर ब्लैक एंड वाइट नहीं है तो इसमें दोनों कलर मिक्स हो जाएंगे आपस में। अगर आप बिल्कुल उसको प्योर ब्लैक एंड वाइट बनाकर लाएंगे तो फिर वो बिल्कुल एकदम प्योर रेड दिखेगा और प्योर ग्रीन दिखेगा, ब्लैक की जगह पर ग्रीन, ठीक है, और नहीं, ब्लैक की जगह पर नीचे वाला रेड दिखेगा और वाइट की जगह पर इसमें आपको ग्रीन दिखेगा। तो अगर अब आप इसमें render करके देखते हैं यहाँ पर, तो ये इसी तरह का आपको देखने को मिलेगा। लेकिन टेक्सचर का साइज़ बहुत छोटा है तो इसी तरह का यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है। तो आप टेक्सचर का साइज़ अगर बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। आप यहाँ पर जाएंगे इसमें और यहाँ पर टेक्सचर प्लेसमेंट में जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे इसमें जो ये रिपीट you we लिखा हुआ आ रहा है, लिंक करके यहाँ से आप इसको अगर चाहते हैं पॉइंट फाइव तो टू टाइम इसका स्केल बढ़ जाएगा, डबल हो जाएगा इसका साइज़। जितना साइज़ पहले आ रहा था उससे बड़ा यहाँ पर साइज़ हो गया। अब आपके ऊपर डिपेंड करेगा कहाँ पर bump, reflection, reflection map, glossy, glossy map, ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स करनी पड़ेंगी। अब सारी चीज़ों में मैं आपको ये मटेरियल बना बना कर अगर दिखाऊंगा तो बहुत टाइम लगेगा। मैं आपको मेथड बता रहा हूँ, आप इनको अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। तो ब्लेंड मटेरियल को यूज़ करके आप कुछ भी बनाकर देख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। और मैं पहले से कहता रहा हूँ, अगर आप लोग अच्छे से सपोर्ट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, जो बिना सब्सक्राइब करे देखते हैं और वीडियो को पूरा देखेंगे, लाइव वॉच टाइम आएगा, सही से व्यूज़ आएंगे, तो मैं आपको ये छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर भी शॉर्ट वीडियो भी बनाकर आपको मिलेंगी। यानी कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फिर मैं मेहनत करूँगा, अभी भी कर रहा हूँ। और मैंने बता ही दिया है डिसएडवांटेज sketchup की वीडियो बनाने का, मुझे डाउनग्रेड ही हुआ हूँ, जितनी sketchup की वीडियो बना रहा हूँ उतने ही सब्सक्राइब डाउन जा रहे हैं, माइनस में जा रहे हैं सब्सक्राइब, यानी कि वीडियो देखने वाले अनसब्सक्राइब कर रहे हैं। पता नहीं, हो सकता है वो मेरे रेविट के व्यूवर्स हों या 3ds max के व्यूवर्स हों, तो उन्होंने sketchup की वीडियो बना रहा हूँ तो वो डिसअपॉइंट हो गया मेरी वीडियो से और उसको डिसलाइक कर रहे हों। डिसलाइक तो कर नहीं रहे लेकिन अनसब्सक्राइब कर रहे हैं। तो प्लीज़ ऐसा मत करो, अगर आप उनमें से ही हो। 3ds max की भी वीडियो आएंगी, रेविट की भी वीडियोज़ आएंगी, आप लोग अच्छे से सपोर्ट करोगे तो मैं डेली मैं एक शेड्यूल बनाऊंगा किस किस दिन कौन कौन सी वीडियोज़ आपको मिलेंगी, उसी हिसाब से उसको फॉलो करूँगा मैं।
तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको Vray Blend Material बनाना बताया है और आप इसको अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं और इसको बना कर देखें। इस वीडियो में इतना ही। आपको जो भी कुछ पूछना है कमेंट में डाल सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताएं। अच्छी लगी तो लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। Thank you.